जय हिंद। In this video I am going to discuss a very very important chapter of English grammar and that is participle. Participle English grammar का सबसे कंफ्यूज्ड टर्म है और सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। But I can assure you कि इस वीडियो के देखने के बाद आपको कहीं पर भी प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को देखिए, अगर नहीं समझ में आए तो आप बिल्कुल बिना सोचे समझे डिसलाइक कर दीजिएगा वीडियो को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम participle का इसके डेफिनेशन के साथ। Participle का डेफिनेशन है it is the form of a non finite verb. देखिए, एक होता है फाइनाइट वर्ब और एक होता है नॉन फाइनाइट। तो participle, gerund and infinitive हमारा किसका टाइप होता है? नॉन फाइनाइट वर्ब का, ठीक है ना। नॉन फाइनाइट वर्ब का ये टाइप है। अच्छा, which acts as an adjective, जो किसकी तरह एक्ट करता है? एडजेक्टिव की तरह, ठीक है। Participle किसकी तरह एक्ट करता है, किसका तरह व्यवहार करता है? तो एडजेक्टिव की तरह। बट Gerund एंड इन्फिनिटिव किसकी तरह बिहेव करता है? तो नाउन की तरह करता है, ठीक है ना। आपको एक बात ध्यान देना होगा कि ये एडजेक्टिव की तरह बिहेव करता है और वर्ब, और सिंपल यदि लिखिएगा वर्ब फोर तो वर्ब फोर होता है, ठीक है ना, वो वर्ब फोर होता है हमारा। ओके, आइए समझते हैं। एक बात समझिएगा, जरा सा ध्यान दीजिएगा कि जब ये एडजेक्टिव होगा तो एडजेक्टिव अब हम जानते हैं कि एडजेक्टिव किसको कहते हैं, तो जो नाउन और प्रोनाउन का विशेषता बताए उसी को हम लोग क्या कहते हैं? एडजेक्टिव बोलते हैं, ठीक है ना। मतलब नाउन और प्रोनाउन को क्वालिफाइड वर्ड कौन सा होता है? मतलब एडजेक्टिव करता है नाउन और प्रोनाउन को। तो आपको ध्यान देना होगा कि यदि हमारा participle है तो पहला बात कि एडजेक्टिव होना चाहिए, ठीक है, एडजेक्टिव होना चाहिए। और एडजेक्टिव क्या करता है? नाउन या प्रोनाउन का विशेषता बताता है। आइए हम कुछ एग्जाम्पल से समझते हैं। एग्जाम्पल हमारा है Sita is running in the field. थोड़ा सा ध्यान देना है, Sita is running in the field, और दूसरा हमने सेंटेंस लिखा है my brother saw a dancing girl. यहां जो रनिंग है, ये रनिंग आपका क्या है? आपको ध्यान होगा ये रनिंग आपका यहां पर मेन वर्ब है, ये participle नहीं है, ये क्या है? मेन वर्ब है। कि सीता कहां दौड़ रही है? फील्ड में दौड़ रही है, तो ये क्या हो रहा है? एक्शन हो रहा है, ठीक है ना। अच्छा, सेकेंड सेंटेंस यदि आप देख, देख रहे होंगे तो my brother saw, मेरे भाई ने देखा, और डांसिंग गर्ल, कैसा गर्ल? एक नाचती हुई लड़की को मेरे भाई ने देखा। तो कैसा, देखिए अगर कैसा का आंसर आपको मिलता है तो एडजेक्टिव होता है।
ये वर्ब फोर आपको यहां भी दिखाई दे रहा होगा, यहां भी वर्ब फोर है, लेकिन ये हमारा मेन वर्ब है और ये हमारा participle है। ये क्या है my dear student? Participle है, क्योंकि ये गर्ल का क्या कर रहा है? विशेषता बता रहा है। गर्ल क्या है? नाउन है, और नाउन का विशेषता बताने वाले वर्ड को ही तो हम लोग बोलते हैं एडजेक्टिव। यानी डांसिंग है, डांसिंग एक्चुअल में यहाँ participle है, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ गर्ल का क्या कर रहा है? विशेषता बता रहा है। ओके, इतना कंप्लीट होना चाहिए कि my brother saw a dancing girl, ठीक है ना, कैसा गर्ल भाई? Dancing girl. Okay, अच्छा जी, थर्ड सेंटेंस देखिए, जितना हम एग्जाम्पल करेंगे उतना ही क्लियर होते जाएगा। He is a tired man, ठीक है, he is a tired man, वह कैसा व्यक्ति है जी? थका हुआ। देखिए टायर्ड, टायर्ड यहां मैन का क्या बता रहा है? विशेषता बता रहा है। टायर्ड यहाँ क्या कर रहा है? मैन का क्या कर रहा है? विशेषता बता रहा है। तो ये भी हमारा participle है, इतना पहले समझिए, ये भी हमारा क्या है? Participle है। ये वर्ब थ्री है तो past participle है। अब देखिए participle भी तीन होता है, हम आगे बताएंगे, Present participle, past participle and perfect participle, ठीक है my dear student. He is a tired man, यानी टायर्ड यहाँ क्या है? तो participle है। क्यों है? क्योंकि मैन का विशेषता बता रहा है कि कैसा आदमी, तो थका हुआ आदमी, ठीक है। Next, the work has tired me, work ने मुझे क्या कर दिया है? थका दिया। कहने का अर्थ है कि यहां तो ऐसा कुछ है नहीं, यहां तो सिंपल एक्शन हो रहा है, यहां सिंपल क्या हो रहा है? एक्शन हो रहा है, और एक्शन है तो ये टायर्ड यहां क्या है? मेन वर्ब है। यहां टायर्ड क्या है? मेन वर्ब है, ठीक है। यहां है मेन वर्ब और यहां participle है क्योंकि मैन का विशेषता बता रहा है। यहां इसका ये विशेषता नहीं बता रहा, ये तो एक्शन हो रहा है, ठीक है। I hope कि क्लियर हो रहा होगा। जो विशेषता बताए नाउन या प्रोनाउन का तो हमारा participle होगा, ठीक है। जो विशेषता नहीं बताए सिंपल हमारा क्या हो जाएगा? हमारा आपका हो जाएगा मेन वर्ब हो जाएगा, ठीक है ना। Next, I saw a breaking star, ठीक है, ब्रेक का मतलब होता है टूटना, ठीक। I saw मैंने देखा, अ ब्रेकिंग स्टार, स्टार का मतलब तारा, एक टूटते हुए तारा को हमने देखा, मैंने देखा, कैसा तारा को देखा? टूटते हुए, टूटते हुए यानी ब्रेकिंग, ब्रेकिंग यहां क्या हो गया? Participle हो गया, क्योंकि तारा का यह क्या बता रहा है? विशेषता बता रहा है, ठीक है। यहां तारा का क्या बता रहा है? विशेषता बता रहा है, इसलिए हमारा क्या हो जाएगा? हमारा यहां पर ब्रेकिंग क्या हो जाएगा? Participle हो जाएगा, और ये स्टार क्या है? नाउन है। I found a barking dog, देखिए कैसा डॉग? बार्किंग, भौंकते हुए कुत्ते, कुत्ते। मैंने क्या पाया? भौंकते हुए कुत्ते को पाया। फाइंड का मतलब होता है पाना, और फाउंड यहां दिया है पास्ट में मान लीजिए। I found a barking dog, barking क्या है यहां? Participle है। कैसा डॉग? तो barking dog. I saw some fallen leaves, देखिए मैंने देखा कुछ गिरे हुए पत्ते को। देखिए गिरे हुए, गिर, अगर यहाँ फॉलिंग लिखता वो भी हमारा participle होता, वो Present participle होता, ये past participle. देखिए प्रेजेंट और past participle में क्या डिफरेंस है? Present participle होगा तो हमारा कोई भी वर्क क्या होता रहेगा, कंटिन्यू रहेगा, मतलब इनकम्प्लीट एक्शन रहेगा, इनकम्प्लीट मान लीजिए रहेगा, इनकम्प्लीट चीजें। अभी जैसे हम बोले India is a developing country, developing कहने का मतलब विकसित नहीं, विकासशील, ठीक है ना। और अगर हम बोले America is a developed country, developed कहने का मतलब उसका मतलब वो विकसित देश है, वो हो चुका है, कंप्लीट है, और इंडिया क्या है, रनिंग में है। वैसे ही देखिए हमने लिखा बार्किंग डॉग मतलब भौंकते हुए कुत्ते को, आई सा सम फॉलन लिप्स मतलब मैंने गिरे हुए, इसका काम क्या हो चुका है, कंप्लीट हो चुका है, ठीक है ना, यानी ये पास्ट में है, ठीक। तो इसको हम लोग बोलेंगे Present participle और इसको बोलेंगे past participle. तो इस एग्जाम्पल से आपको समझ में आ रहा होगा कि participle मतलब कि क्या होता है। Participle हमारा एडजेक्टिव का काम करता है, ठीक है ना। अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। देखिए अगर समझना है तो पूरे वीडियो को देखिए, इसके बाद आपको कभी भी लाइफ में participle में प्रॉब्लम नहीं होगा। Participle हमने लिखा है कि तीन टाइप के होते हैं। एक तो Present participle, Present participle होता है जैसे हमारा ध्यान रखिएगा वर्ब फोर, Verb में आईएनजी लगा दीजिए participle. एक Verb में आईएनजी लगा ले पर Gerund भी होता है, तो Gerund और participle में जो डिफरेंस है वो मात्र एक है कि Gerund, अ, वर्क एज नाउन, ठीक है, बट प्रेजेंट मतलब participle work as adjective. Gerund noun का काम करता है जबकि हमारा participle एडजेक्टिव का काम करता है, ठीक है ना। Present participle भी होता है वर्ब फोर, देख सकते हैं आप, डांसिंग, स्लीपिंग, ब्रेकिंग जितना भी है। अच्छा, past participle किसे बोलते हैं? तो वर्ब थ्री, वर्ब थ्री को बोलते हैं last form of the verb. जैसे हमने बोला डेवलप्ड, डेवलप्ड का मतलब विकसित, ये काम हो चुका है, कंप्लीट है, इसको हम बोल सकते हैं इनकम्प्लीट, इसको बोल सकते हैं कंप्लीट। डेवलप्ड, प्लेड, टायर्ड, ये सब क्या है, पास्ट है, ठीक है ना। अच्छा, perfect participle, perfect participle थोड़ा सा समझिएगा। Perfect participle इसका पहचान है having plus verb three, having been plus verb three और बीइंग, बीइंग हम लिखे B E I N G plus verb three, ठीक है ना। देखिए हैविंग प्लस वर्ब थ्री हमारा होता है, ये एक्टिव वॉइस में होता है, और having been plus verb three और बीइंग प्लस वर्ब थ्री ये दोनों पैसिव में होता है। ये दोनों किसमें होता है, पैसिव में। हम आगे समझेंगे। एक्टिव और पैसिव हम जानते हैं, जहां सब्जेक्ट डूअर होता है वहां एक्टिव होता है, जहां सब्जेक्ट नॉन डूअर होता है वो पैसिव होता है। तो परफेक्ट किसी किसी बुक में देखिएगा तो Present participle और perfect participle एक ही में दिया हुआ रहता है, बट हम यहाँ अलग से लिए हैं ताकि आपको अच्छे ढंग से समझ में आए, ठीक है ना।
चलिए, तो ये था पहचान कि past participle का पहचान है कि डेवलप, मतलब कि, ए, सॉरी, Present participle का क्या पहचान है कि वर्ब फोर होता है, पास्ट का है वर्ब थ्री होता है, और इसका हैविंग प्लस वर्ब थ्री या having been plus verb three या बीइंग प्लस वर्ब थ्री। अब हैविंग प्लस वर्ब थ्री होता है किसमें, एक्टिव में, और having been plus verb three और बीइंग प्लस वर्ब थ्री होता है पैसिव में। अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और आगे हम लोग अच्छे से समझेंगे। यहां आप देख सकते हैं, यहां हमने लिया है Present participle से रिलेटेड कुछ ऐसे एग्जाम्पल जो आपको देखने के बाद एक एक कंसेप्ट को क्लियर कर देगा। सबसे पहला बात, यहां आइए हम एग्जाम्पल से समझते हैं। Opening my eyes I saw the students. देखिए my dear students, एक बात थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, समझिएगा कि इसमें एरर जो पूछा जाता है वो दो तीन तरीके से पूछा जाता है। एक तो हमने पहले नोट में क्या लिखा है कि जितने भी वर्क होता है उसके लिए सब्जेक्ट होना चाहिए, ठीक है, जितने भी वर्क होता है, जैसे देखिए ऊपर में ओपनिंग my eyes, जैसे ही मैंने मेरा आंख खुला या मैंने आंख खोला, जो भी आप कह सकते हैं, I saw the students, मैंने स्टूडेंट्स को देखा। थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, opening my eyes I saw the students, यहाँ काम तो दो हो रहा है, एक ओपनिंग हो रहा है, ओपनिंग my eyes, और एक सॉ देखने का काम हो रहा है। अच्छा, क्या देखने का दोनों काम, मतलब दोनों काम क्या आई कर रहा है? आइए समझते हैं। ओपनिंग my eyes, आंख खुलते ही I saw the student, बिल्कुल आंख कौन खोल रहा है? आई खोल रहा है जी, और देख कौन रहा है? आई देख रहा है, इसीलिए ये सेंटेंस हमारा बिल्कुल क्या है, करेक्ट है। इसलिए सेंटेंस हमारा क्या है, करेक्ट है। Opening my eyes I saw the students, ठीक है, यानी यहां आंख खुलने का काम भी कौन कर रहा है, कौन कर रहा है, आई कर रहा है, और देखने का भी काम कौन कर रहा है, स्टूडेंट को आई कर रहा है, इसीलिए हमारा बिल्कुल सही है। एक बात ध्यान रखिए कि जितने भी वर्क होता है उसके लिए सब्जेक्ट चाहिए ही चाहिए, मतलब जितने भी वर्ब आएंगे उसके लिए सब्जेक्ट तो देना जरूरी है। Second, looking at the police, police को देखते ही the thieves fled, ठीक है ना, मतलब चोर भाग गए। पुलिस को देखते ही, एक बात से समझाइए हमको, समझिए आप भी कि पुलिस को देखते ही चोर भाग गए। अच्छा, भागे कौन? चोर। भागे कौन? थीव्स। देखा कौन? लुकिंग एट the police, देखने का काम भी किसने किया? थीव्स ने किया। तो यहां भी हमारा सेंटेंस क्या है, बिल्कुल सही है। हम समझाने का जो प्रयास कर रहे हैं, I hope कि क्लियर हो रहा होगा। लुकिंग एट the police मतलब पुलिस को देखते ही, पुलिस को देखते ही कौन देख रहा है भाई, आगे देखिए, the thieves fled, भागा कौन? चोर। देख कौन रहा है? चोर देख रहा है। यानी कहने का मतलब the thieves यहां क्या है, दोनों के लिए सब्जेक्ट पॉसिबल है, इसलिए सेंटेंस हमारा क्या है, बिल्कुल करेक्ट है, बिल्कुल करेक्ट है। I hope कि यहां तक क्लियर हो गया होगा। थर्ड देखिए, टेकिंग माई लेफ्ट, मतलब मैंने लेफ्ट लेते ही, ठीक है, I found a skyscraper. Skyscraper का मतलब होता है बहुत, अ, ऊंचा इमारतें भी बोल सकते हैं। टेकिंग माई लेफ्ट मतलब लेफ्ट लेते ही, लेफ्ट होता है ना, दाएं घूमते ही, लेफ्ट लेते ही। I found a skyscraper, कौन फा-, फाउंड कर रहा है, आई। अच्छा, लेफ्ट कौन ले रहा है जी, ठीक है, टेकिंग my left कौन कर रहा है, तो आई ही कर रहा है। टेकिंग कौन कर रहा है, आई ही कर रहा है, इसीलिए दोनों का सब्जेक्ट यहाँ आई बिल्कुल पॉसिबल है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ नो एरर है, क्योंकि टेकिंग my left, left ही, अ, ये आई सब्जेक्ट ही ले रहा है और स्काई स्क्रैपर को कौन पा रहा है, तो आई ही पा रहा है, इसलिए हमारा बिल्कुल सेंटेंस सही है। यहां तक I hope कि क्लियर होना चाहिए। आपको नहीं समझ में आए तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए my dear student कि यहां दिक्कत है। I hope कि यहां तक क्लियर होना चाहिए। चलिए देखते हैं नेक्स्ट सेंटेंस। जितना क्वेश्चन का प्रैक्टिस करेंगे आपको कंसेप्ट बिल्कुल नहीं रटना है, बिल्कुल मतलब ये रटने वाला काम नहीं करना है, कंसेप्ट को समझना है, सॉरी, ठीक। नेक्स्ट, बीइंग वेरी एक्सपेंसिव, ठीक है, एक्सपेंसिव का मतलब होता है महंगा। I could not buy that article, ठीक है, देखिए थोड़ा सा इस सेंटेंस में दिमाग लगाइएगा। Being very expensive I could not buy that article, मतलब महंगा होने के कारण मैं उस आर्टिकल को, मैं उस सामान को नहीं खरीद सका। कौन नहीं खरीद सका? आई। कौन नहीं खरीद सका? आई। कौन नहीं खरीद सका? आई। महंगा कौन है? क्या आई है महंगा? नहीं। बीइंग वेरी एक्सपेंसिव, महंगा कौन है? Article. I could not buy that article. यहां क्या था? यहां था कि देखिए जैसे लुकिंग एट the police, दोनों में कंपैरिजन को समझिए, कंपैरिजन को फील करिए, फील करिए। इंग्लिश एकदम बहुत आसान है, एकदम समझ में आएगा। Looking at the police the thief fled. कौन देख रहा है भाई? कौन भाग रहा है? चोर भाग रहा है। देख कौन रहा है? वही चोर ही मतलब देख रहा है, इसीलिए यहां सब्जेक्ट सेम है। लेकिन, लेकिन यहां देखिए, यहां समझिए, बीइंग वेरी एक्सपेंसिव, महंगा होने के कारण, महंगा होने के कारण I could not buy that article, मैं उस आर्टिकल को, मैं उस सामान को नहीं खरीद सका, मैं नहीं खरीद सका। क्या महंगा मैं ही हूं? नहीं, वो सामान है और उसके लिए हम लोग किसी नॉन लिविंग के लिए किसका यूज करते हैं? इट का यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं? इट का यूज करते हैं। एक बात समझिएगा, बी हमारा कौन सा वर्ब है? बी हमारा कौन सा वर्ब है? होना। बी, बी का मतलब क्या होता है? होना, मतलब ये स्थिरता को दिखाता है। स्थिरता में हम लोग अगर नॉन लिविंग रहे तो इट का यूज करते हैं, ठीक है ना। किसका यूज करते हैं? इट का यूज करते हैं, इसीलिए हम यहाँ इट का यूज करेंगे, ठीक है। आइए, बहुत सारे सेंटेंस है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा।
Next, being an elder brother, ठीक, बड़ा भाई होने के नाते, एल्डर का मतलब क्या होता है, बड़ा भाई होने के नाते I could not help him, ठीक है, I could not, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, थोड़ा सा यहां ध्यान दीजिए। सेंटेंस कह रहा है कि बीइंग एन एल्डर ब्रदर मतलब बड़ा भाई होने के बावजूद, ठीक है, ये भी कह सकते हैं I could not help him. अच्छा, मैं उसका मदद नहीं कर सका, मैं उसका मदद नहीं कर सका, ठीक, और बड़ा भाई कौन है, मैं ही तो हूं ना, ये आई ही ना है जी। Being an elder brother I could not help him, मैं उसका सहायता नहीं कर सका, हेल्प नहीं कर सका, बड़ा भाई होने के वजूद, मतलब बावजूद, होता है ना कि बड़ा भाई होने के बावजूद भी मैं उसका हेल्प नहीं कर सका, तो इसमें आई ही दोनों काम तो कर रहा है। बड़ा भाई कौन है, आई है, और हेल्प किसने नहीं किया है, कौन पछता रहा है, तो आई ही, ठीक है, इसीलिए ये भी सेंटेंस क्या है, सही है, लेकिन इसमें दोनों हमारा अलग-अलग दोनों के लिए सब्जेक्ट आएगा, ठीक है। Next, being a dark night, ठीक है, बीइंग अ डार्क नाइट मतलब डार्क नाइट अंधेरा रात होने के कारण I could not see anything, मैं कुछ भी नहीं देख सका, मैं कुछ भी नहीं देख सका। देखिए मैं कुछ भी नहीं देख सका, सी के लिए तो आई आया है देखने के लिए, लेकिन dark, being a dark night मतलब, अ, घ-, कहिए कि डार्क, डार्क का मतलब होता है बहुत ज्यादा गहरा, ठीक है, डार्क नाइट, ठीक है ना, मतलब बहुत डार्क नाइट होने के कारण I could not see anything, मैं नहीं देख सका। और डार्क नाइट कौन है, डार्क नाइट के आई है नहीं, इसके लिए भी हमको क्या देना पड़ेगा, सब्जेक्ट it देना पड़ेगा। इसके लिए भी सब्जेक्ट हमको क्या यूज करना पड़ेगा, it. It being a dark night I could not see anything. Next sentence देखिए, बहुत ही शानदार सेंटेंस है ये, थोड़ा सा समझिएगा। Coming towards her husband she gave him a cup of tea, she gave him, यहां थोड़ा समझिएगा, coming towards her husband she gave him a cup of tea, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। इस सेंटेंस का मतलब क्या हुआ, अपने पति की ओर आकर उसने एक कप चाय दिया, ठीक है, उसने एक कप चाय दिया। पति की ओर कौन आ, आ रहा था जी, ठीक है, कौन आया, तो सी, ठीक है ना, अपने पति की ओर आकर, ठीक है, ये सी यहां काम कर रहा है, ओके। और she gave him a cup of tea, और चाय कौन दिया जी, कौन गेव किया, तो सी किया। बिल्कुल यहां सही है, हमारा सेंटेंस बिल्कुल क्या है, सही है। टुवर्ड्स का मतलब क्या होता है, की ओर, इससे कंफ्यूज मत होइएगा, इससे कंफ्यूज बिल्कुल मत होइएगा, इससे बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। टुवर्ड्स का मतलब क्या होता है, अब यहां देखिए इसका हिंदी अगर आप समझते हैं, ठीक है, कमिंग टुवर्ड्स, देखिए इसका हिंदी क्या हुआ, टुवर्ड्स का मतलब होता है की ओर, मतलब अपने पति की ओर आकर, पति की ओर आकर उसने क्या किया, एक कप चाय दिया। तो चाय देने का काम पहले कौन कर रहा है, सी, और आ कौन रहा है, सी। अच्छा, सेकेंड सेंटेंस समझिएगा जरा। Coming towards her husband the cup slipped from her hand. बहुत ही सुंदर, बहुत ही सुंदर सेंटेंस है। Coming towards her husband the cup slipped from her hand. यहां देखिए स्लिप्ड के लिए तो कप दिया हुआ है, ठीक है, यहां सब्जेक्ट है, लेकिन आ क्या कप थोड़े रहा है, आ तो वह रही है ना, समझिएगा जरा। The cup slipped from her hand, ठीक है, यानी क्या हो जाएगा समझिए, अगर इस सेंटेंस का मतलब समझेंगे तो उल्टा हो जाएगा। इसका मतलब क्या हो जाएगा कि कप अपने पति की ओर आ रहा है, ठीक है ना, कप अपने पति की ओर आकर, तो ऐसा थोड़े होगा कप आएगा, इसीलिए ये सेंटेंस हमारा क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है ना। इसको हम कैसे सुधारेंगे, थोड़ा सा ध्यान दीजिए। आइए देखते हैं कैसे इसको सुधारते हैं। देखिए इसको सुधारेंगे कैसे। While she was coming towards her husband the cup slipped from her hand, तब जाकर हमारा सेंटेंस सही होगा, क्योंकि यहाँ कमिंग के लिए भी सब्जेक्ट होना जरूरी है और यहाँ स्लिप के लिए भी सब्जेक्ट होना जरूरी है। अब आप सोचिएगा कि पीछे तो ईट और ही सी लगा रहे थे, यहाँ वाइल क्यों लगा दिए हम, थोड़ा सा ध्यान दीजिए। वहां हमारा स्थिर वाला वर्ब था, यहाँ कंटिन्यूटी कमिंग, कमिंग क्या एक्शन वर्ब है, ठीक है, एक्शन वर्ब है, ठीक है ना, ये स्टैटिक नहीं है, ये एक्शन वाला है, ठीक है, इसलिए हम लोग किसका यूज किए हैं, वाइल का यूज किए हैं, ठीक है ना। While she was coming towards her husband the cup slipped from her hand, ठीक है। आइए आगे देखते हैं। नेक्स्ट है, अ, वॉकिंग इन द फॉरेस्ट। अब देखिए वॉक भी हमारा कैसा वर्ब है, वॉक भी हमारा एक्शन वाला वर्ब है, वॉक भी हमारा कौन सा वर्ब है, एक्शन वाला। यहां हमारा क्या है वॉक, यहां हमारा एक्शन है। एक्शन कहने का मतलब ये डायनेमिक भी इसको बोलते हैं, ये डायनेमिक है। लेकिन वहां क्या था, थोड़ा सा देख लीजिए, बीइंग वाला थोड़ा सा समझ लीजिए। बीइंग वाला क्या था, ये बी होता है, बी वर्ब को हम लोग क्या बोलते हैं, आपको ध्यान होगा, बी वर्ब को हम लोग बोलते हैं स्टैटिक, ठीक है ना, स्थिर, इसमें एक्शन नहीं होता है। ओके, तो आप इससे बिल्कुल कंफ्यूज मत होइएगा कि क्यों यहां हम वाइल का यूज किए हैं, ठीक है। अच्छा, यहां देखिए, यहां कर रहा है वॉकिंग इन द फॉरेस्ट, ठीक है, मतलब फॉरेस्ट में वॉकिंग के दौरान ए स्नेक हिट हिम, मतलब एक सांप ने उसे काटा, ठीक। अच्छा, तो walking in the forest a snake hit him, काटा किसने? स्नेक ने। घूम कौन रहा था? वाक कौन कर रहा था? क्या स्नेक कर रहा था वाक? बिल्कुल नहीं, इसलिए हमारा सेंटेंस क्या है? गलत है। इसलिए सेंटेंस क्या है? गलत है। आपको सेंटेंस का मतलब समझ में आना चाहिए, ठीक है ना। देखिए इसका आ, सही क्या हो जाएगा? वाइल, ठीक है। अच्छा यहां देखिए क्या हो जाएगा, हम इसको सुधार देंगे वाइल, ठीक है, he was walking in the, ठीक है ना, while he was walking in the forest a snake hit him, ठीक है। और वाइल आप जानते हैं कि कंटिन्यूअस में हम लोग वाइल का यूज करते हैं, इसलिए हम लोग वाइल का यूज करेंगे। एक बात और कि वाइल का यूज क्यों कर रहे हैं, क्योंकि ये डायनेमिक है, एक्शन वाला वर्ड है, ठीक, इसलिए हम वाइल का यूज करेंगे, ठीक है। I hope कि क्लियर हो रहा होगा। थोड़ा सा अगला सेंटेंस देखिएगा, अगला सेंटेंस क्या कर रहा है, while sleeping in the train, ठीक है, a thief removed my luggage. While sleeping in the train मतलब सोने के दौरान या सोते समय, a thief removed my luggage, मतलब ए थीफ रिमूव्ड, रिमूव्ड का मतलब यहां गायब, माई लगेज, थीफ ने क्या किया, मेरे लगेज को गायब किया, ठीक। अच्छा, सो कौन रहा था, सो कौन रहा था, क्या थीफ सो रहा था? बिल्कुल नहीं, इसलिए ये भी सेंटेंस गलत है। अगर ऐसे हम लिखते हैं तो सेंटेंस हमारा क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। इसको भी सुधारना पड़ेगा और क्या करना पड़ेगा, अब चूंकि दिया हुआ while sleeping in the train a thief removed my luggage, ठीक, तो क्या कर दीजिएगा, while I was sleeping, while I was sleeping in the train, okay, a thief removed my luggage. अब चूंकि माई है इसलिए क्या कर देंगे, आई यहां कर दिए। I hope कि क्लियर हो रहा होगा, क्लियर हो रहा होगा, क्योंकि चोरी का तो काम किसने किया, रिमूव करने का काम तो थीफ ने किया, लेकिन सो कौन रहा था, तो मैं सो रहा था, यहां माई दिया हुआ है। वाइल का क्यों यूज किए, क्योंकि स्लीप, ठीक है ना, एक क्या है, एक्शन है, ठीक है। आगे देखिए, और while riding upon the horse, ठीक, a tiger jumped at him. While riding upon the horse मतलब राइड करने के दौरान, ठीक है ना, हॉर्स पर, अपॉन the horse, ठीक, वाइल राइडिंग, समझिए सेंटेंस समझिए, while riding upon the horse, ठीक, a tiger jumped at him, a tiger jumped at him, उस पर कौन कूदा, टाइगर। अच्छा, राइड कौन कर रहा था, क्या टाइगर कर रहा था? बिल्कुल नहीं, इसलिए यहां, यहां हिम दिया हुआ है, इसलिए क्या कर देंगे, while he was riding अपॉन the horse मतलब घोड़े के ऊपर, ठीक है ना। A tiger jumped at him, a tiger jumped at him, ठीक है ना। बहुत ही I hope कि इजी से समझ में आ रहा होगा आपको, ऐसा कुछ होगा नहीं जो नहीं समझ में आएगा। Next, while preparing food my mother watched TV. थोड़ा सा समझिएगा, वाइल प्रिपेयरिंग फूड मतलब प्रिपेयरिंग फूड, खाना तैयार करते समय, my mother watch TV, मेरी माँ ने टीवी देखा। अच्छा, खाना कौन तैयार कर रहा था? While preparing food my mother ही ना, कौन खाना तैयार कर रहा था? My mother. और टीवी किसने देखा? My mother. ठीक, बहुत ही आसान है, इसलिए सेंटेंस ये सही है। लेकिन यहाँ कोई दूसरा, ए, हॉर्स पर राइडिंग कर रहा था और टाइगर क्या किया? जंप किया। ऊपर वाला में भी आप देख सकते हैं कि सो कोई और रहा था और, ए, मतलब थीफ क्या किया? रिमूव किया लगेज को। लेकिन यहाँ माँ खाना भी बना रही थी और क्या कर किए, क्या की? टीवी भी देखी। ठीक, इसलिए ये सही है। Seeing a tiger he ran away, मतलब सीइंग अ टाइगर, टाइगर को देखते ही, ठीक, ही रैन अवे, वह भागा। देखा किसने टाइगर को? उसने। भागा कौन? वह। देखा कौन? उसने। भागा कौन? वह। इसलिए ये भी सेंटेंस हमारा क्या है? सही है। ये भी सेंटेंस क्या है? सही है। देखिए एरर में इस टाइप का सेंटेंस देता है, इट यहाँ से गायब कर देगा, being very expensive I could not buy that article, ऐसे सेंटेंस दे देगा, आपको इट का यूज करना रहता है। चलिए आइए कुछ आगे देखते हैं इंपॉर्टेंट रूल। अब आते हैं past participle पर। past participle हमने बता दिया कि वैसे, अ, participle को हम लोग बोलते हैं जो वर्क हो चुका है, ठीक है ना, पास्ट, ठीक, वो इनकम्प्लीट होता है, ये कंप्लीट होता है। I find, मैंने पाया, ठीक है, I found, यहां लिखिए I found my, I found my lost book, मतलब खोया हुआ किताब, ठीक है, मैं पा लिया, किताब क्या था? खोया हुआ था। यहाँ लॉस्ट क्या है जी? लॉस्ट हमारा है participle. कौन सा participle? Past participle. कौन सा participle है? past participle, ठीक है ना। I found my lost book, ठीक, I hope कि क्लियर हो रहा होगा। यहाँ बुक क्या है? नाउन है, और नाउन का विशेषता यहाँ बता रहा है लॉस्ट, कैसा? खोया हुआ, कैसा? खोया हुआ, यानी ये भी participle है। उधर हम लोग देख रहे थे Present participle, ये हमारा हो गया past participle, ये क्या हो गया? past participle, ठीक है ना, इसीलिए हमारा यहाँ participle ही हुआ lost. I got selected in the desired company, इच्छुक, जो इच्छा था मेरा कंपनी में जाने के लिए, I got selected, मेरा चयन उसमें हुआ, ठीक ना, in the desired company. Company noun है, ठीक है, और डिजायर्ड यहाँ क्या हो गया हमारा, डिजायर्ड ऐसे verb है, लेकिन यहाँ एडजेक्टिव का काम कर रहा है, यानी participle. कौन सा participle? Past participle. इससे ज्यादा क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है, प्रेजेंट से ही पूछा जाता है, बट समझना इसको भी जरूरी है, ठीक है। अगला देखिए, टुडे आज I have found a broken chair. मैंने कैसा कुर्सी पाया अपने रूम में, कैसा कुर्सी पाया जी, कैसा चेयर पाया, ब्रोकन, टूटा हुआ। कैसा? टूटा हुआ, यानी ये भी हमारा क्या है, ब्रोकन, यहाँ participle है past participle, क्योंकि एडजेक्टिव का काम कर रहा है ना, और वो भी कैसा एडजेक्टिव, वर्ब थ्री के फॉर्म में है तो past participle हो जाएगा। ठीक, यहाँ चेयर नाउन है, नाउन का विशेषता बता रहा है। Today I found a broken chair in my room. ठीक है, अच्छा जी, देखिए एक दो क्वेश्चन ऐसा फिल इन the blanks में कभी कभी पूछ देता है। My father is a, my father is a blank police officer. देखिए my father is a retired हो जाएगा, क्यों होगा समझिए। रिटायर्ड मतलब मेरे पिताजी एक रिटायर्ड पुलिस ऑफिसर है, ऐसा तो नहीं कि रिटायरिंग, अभी रिटायरिंग कर रहे हैं, ठीक है, ये सारा प्रैक्टिस से हमारा आ जाएगा, रिटायर्ड पुलिस ऑफिसर हो जाएगा, ठीक है ना, रिटायर्ड हो जाएगा। She has a, a renewed, renewed licence, renewed समझते हैं ना, मतलब उसका रिन्यूड हो चुका है, ठीक, इसलिए हमारा क्या हो जाएगा, रिन्यूइंग नहीं हो जाएगा, रिन्यूड हो जाएगा। लाइसेंस, जैसे हम गाड़ी वगैरह में यूज करते हैं लाइसेंस का, लाइसेंस का गाड़ी वगैरह में, इसलिए हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ रिन्यूड हो जाएगा, ठीक है ना। I hope कि क्लियर हो रहा होगा। या तो past participle में हमने देखा कि ऐसा काम जो क्या हो, कंप्लीट हो, मतलब पास्ट बोलते हैं वर्ब थ्री के फॉर्म को, और वो काम किसका करे तो पार्टिस ये एडजेक्टिव का करे, उसी को हम लोग बोलते हैं past participle. ज्यादातर क्वेश्चन Present participle से ही पूछा जाता है, बट इसको भी समझना हम बार बार कर रहे हैं कि जरूरी है। I hope कि यहाँ तक समझ में आ गया। पहला था लॉस्ट बुक, लॉस्ट हमारा पास्ट था, इसलिए यहाँ past participle हो गया, ठीक है। यहाँ भी डिजायर था, डिजायरिंग तो है नहीं, ठीक। I hope कि ये क्लियर होगा। यहाँ रिटायर्ड ही होगा, रिटायरिंग बिल्कुल गलत है, अगर रिटायरिंग करिएगा तो गलत हो जाएगा। ऐसा तो नहीं कि मेरे पिताजी अभी रिटायरिंग कर रहे हैं, बिल्कुल नहीं, ठीक है। तो रिटायर आप बोलते भी होंगे कि my father is a, my grandfather is a, retired teacher, जो भी कहिए, ठीक ना। इसलिए यहाँ क्या हो जाएगा, रिटायर्ड सही है। अब समझने वाले हैं perfect participle. देखिए perfect participle भी बहुत ही आसान है, ऐसा कुछ है नहीं कि ये टफ है। देखिए इसमें तीन चीज होता है, हैविंग प्लस वर्ब थ्री, समझिएगा थोड़ा सा, having plus verb three, having been plus verb three और being plus verb three. Having plus verb three use करते हैं एक्टिव वॉइस में, किसमें यूज करते हैं, एक्टिव वॉइस में। और ये दोनों, ये दोनों having been plus verb three और being plus verb three use करते हैं पैसिव वॉइस में। किसमें यूज करते हैं, पैसिव वॉइस में। अब हम जानते हैं my dear students कि एक्टिव वॉइस उसे कहते हैं जब सब्जेक्ट खुद काम करे, जहां सब्जेक्ट क्या हो, डूअर हो, जहां सब्जेक्ट क्या हो, डूअर हो, जहां सब्जेक्ट काम करे। और जहां सब्जेक्ट नॉन डूअर हो, जहां सब्जेक्ट नहीं काम करे, नॉन डूअर हो, तो हमारा क्या होता है, पैसिव होता है, ठीक है ना। तो ये एक यूज करते हैं हैविंग प्लस वर्ब थ्री, ठीक है, हैविंग प्लस वर्ब थ्री ये एक्टिव वॉइस में, और ये दोनों करते हैं पैसिव वॉइस में, ठीक है। अच्छा, तीनों का हिंदी होता है के बाद, ठीक है ना, के बाद क्या होता है, के बाद। एक बात थोड़ा सा ध्यान दीजिए कि Present participle और, अ, perfect participle में एक चीज आपको कॉमन दिखाई दे रहा होगा, वर्ब फोर, उसमें भी हम लोग वर्ब फोर दिख-, देख रहे थे, इसमें भी वर्ब फोर है, लेकिन उसमें और इसमें थोड़ा सा डिफरेंस ये है कि ये कोई भी काम ना, कोई भी काम यदि कंप्लीट हो उसके थोड़ा देर बाद कोई भी काम होता है, ठीक है। और उसमें प-, Present participle में क्या था कि जो काम होता है उसके तुरंत बाद कोई भी काम हो जाता है, इसमें थोड़ा देर बाद होगा, पहला कंप्लीट एक्शन होगा उसके बाद दूसरा एक्शन स्टार्ट होगा, ठीक है ना, यही डिफरेंस है। आइए समझते हैं, क्लियर हो जाएगा, ठीक है। आइए देखते हैं। देखिए हमने यहाँ एग्जाम्पल लिया है बहुत ही शानदार, having taken my breakfast, having taken my breakfast I went to my office. कहने का अर्थ है कि ब्रेकफास्ट लेने के बाद, ब्रेकफास्ट करने के बाद मैं अपने ऑफिस गया। तो देखिए सबसे पहला बात, अगर इसका हिंदी समझे तो थोड़ा सा समझिएगा, पहले हमने ब्रेकफास्ट किया, ब्रेकफास्ट करने का काम कंप्लीट हुआ, उसके कुछ देर बाद ही हम कहाँ गए होंगे, ऑफिस गए होंगे। लेकिन यदि एक और एग्जाम्पल लिखते हैं, जैसे हमने लिखा कि सीइंग अ टाइगर, देखिए यहाँ छोटा सा एग्जाम्पल लिख देते हैं, ठीक, he ran away, he ran away, मतलब यहाँ क्या है, जैसे ही बाघ को देखा, टाइगर को देखा, वह भाग गया। तो देखिए देखने का काम और भागने का काम क्या है, ये तुरंत हो जा रहा है। लेकिन इसमें क्या है, इसमें क्या है कि हैविंग टेकन my breakfast, मैंने पहले अपना ब्रेकफास्ट किया, ठीक, उसके बाद ऐसा नहीं कि तुरंत गया हो, I went to my office, मतलब एक काम कंप्लीट हो गया उसके बाद ये काम हुआ, ठीक है ना। आइए देखते हैं दूसरा, <clears throat> हैविंग प्लस वर्ब थ्री लिखे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। Having been deserted by her husband she committed suicide. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिएगा जरा, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। हैविंग बीन डिजर्टेड, यहाँ बीन डिजर्टेड क्यों लिखे हैं, थोड़ा सा ध्यान दीजिए। अच्छा एक बात इसमें और कि यहाँ दोनों के लिए सब्जेक्ट भाई आई ही है। अच्छा ब्रेकफास्ट कौन, किसने किया, ठीक, मैंने। ऑफिस कौन गया, मैं, यानी आई पर दोनों का काम हो रहा है इसी सब्जेक्ट पर, ठीक है। Having been deserted by her husband she committed suicide. समझिए यहाँ हैविंग बीन डिजर्टेड, उसे डिजर्ट किया गया, छोड़ा गया, क्या छोड़ा गया? समझिए, छोड़ा गया कहने का मतलब ये पैसिव है, क्योंकि छोड़ा उसके थोड़े ना उसके द्वारा गया, वो थोड़े छोड़ रही है। यहाँ हर क्या है, ऐसा थोड़े कि वो अपने आप से छोड़ेगी, वो तो छोड़ा गया किसके द्वारा, उसके पति के द्वारा। यानी यहाँ सब्जेक्ट डूअर नहीं है, यहाँ सब्जेक्ट नॉन डूअर है। और यदि सब्जेक्ट नॉन डूअर है तो ये पैसिव में है, और पैसिव में हम हैविंग प्लस वर्ब थ्री का यूज करते हैं, having plus been plus verb three का यूज करते हैं। आपको हमने पहले ही बताया। अगर आप ऐसे करिएगा कि having deserted by her husband she committed suicide, तो गलत हो जाएगा, क्योंकि छोड़ा यहाँ गया है उसके हस्बैंड के द्वारा, ठीक, इसलिए, इसलिए ये होना चाहिए पैसिव में, ठीक है। कोई भी काम अपने से जब हम करते हैं, जैसे हम बोले कि मैं खाता हूं, तो खाता कौन है, मैं। लेकिन हमने एक सेंटेंस बोला कि पेड़ काटा जाता है, तो पेड़ क्या खुद कटता है कि उसको किसी के द्वारा काटा जाता है, तो वही सेंटेंस है कि उसे छोड़ा गया है। Having been deserted by her, उसको छोड़ने के बाद, ठीक, सी कमिटेड सुसाइड, उसने क्या कर लिया, सुसाइड कर लिया, आत्महत्या कर लिया। तो आत्महत्या तो मान लीजिए सी कर रही है, ठीक, अच्छा उसे छोड़ा गया है, तो छोड़ा गया है तो इसमें ध्यान दीजिए, छोड़ा उसी को गया है, यहाँ सी पर दोनों वर्क हो रहा है, बट ये पैसिव में है। आपको समझ में अब आ गया होगा, क्योंकि उसको छोड़ा वो, अच्छा कोई भी व्यक्ति अपने से थोड़े ना किसी को छोड़ देगा, वो तो किसी के द्वारा ना छोड़ा जाता है, इसलिए पैसिव में है। इसको ऐसे भी यूज कर सकते हैं, बीइंग डेजर्टेड, बीइंग डेजर्टेड, हम वहां बीइंग यूज कर रहे थे तो आपको ध्यान होगा वहां वर्ब थ्री का यूज नहीं कर रहे थे, बट इसमें वर्ब थ्री का यूज करेंगे, बीइंग प्लस वर्ब थ्री जब हमारा सेंटेंस पैसिव में होगा, यानी being deserted by her husband she committed suicide, बिल्कुल सही है। Next, having passed the examination, मतलब परीक्षा पास करने के बाद I bought a car, मैंने एक कार खरीदा। तो परीक्षा किसने पास किया, मैंने। कार किसने खरीदा, मैंने। तो ये सेंटेंस बिल्कुल सही है, और यहाँ आई पर ही दोनों कार्य हो रहा है, एक्टिव में है, इसलिए सेंटेंस बहुत अच्छा है, कोई एरर नहीं है। Second, having risen the sun the fog disappeared. ये देखिए, ये सेंटेंस, ये सेंटेंस थोड़ा सा आपको बनाना है, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है और इसका आंसर हम कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। थोड़ा सा आपके माइंड का हम टेस्ट लेना चाहते हैं, इफ you don't mind आपको मैं ये कमेंट बॉक्स में जरूर जवाब दूंगा। ये बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, इसका जवाब कमेंट बॉक्स में आना चाहिए। लेकिन एक बात बता दे रहे हैं आपको हिंट के लिए, हैविंग राइजन the sun, ठीक है ना, मतलब सूरज उदय होने के बाद, सूरज उदय के बाद देखिए having risen the sun the fog disappeared. Fog क्या हो गया? डिसअपियर्ड हो गया, गायब हो गया। यहाँ डिसअपियर्ड कौन हुआ जी? फॉग, ठीक। लेकिन वो कौन रहा है जी? हैविंग राइजन द सन, सूरज के उगने के बाद, ठीक, द फॉग डिसअपियर्ड। अब थोड़ा सा आपको माइंड लगाना है कि इस सेंटेंस को कैसे सही करेंगे। चलिए my dear student, I hope कि आपको ये पूरा वीडियो बहुत ही सुंदर लगा होगा, सारा चीज समझ में आया होगा। अभी participle से जब तक हम बहुत सारे क्वेश्चन नहीं करेंगे तब तक ये चैप्टर खत्म नहीं होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।